नमस्कार दोस्तों, मैं जीत आप सबका Unacademy वेलकम करता हूं। कैसे हैं आप लोग और कैसी चली आप लोग तैयारी? एक बहुत ही खास सूचना है आप सभी के लिए कि एक इंपॉर्टेंट नोटिस आया हुआ है SSC की तरफ से। और आपको बता दें, सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस, ठीक है, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स जो आर्म पुलिस एग्जामिनेशन है 2022 के लिए जो है एग्जाम डेट का आपका एग्जाम जो है कैलेंडर आ चुका है। आपको पता है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है 10 तारीख, मतलब कि 10/8/2022 से लेकर के 30/8/2022 तक आपको फिल करना है। और दूसरी बात, एग्जाम की जो डेट है वो नवंबर माह 2022 में होगी। अभी तारीख कंफर्म नहीं है, जल्दी ही SSC आपको कंफर्म कर देगा, लेकिन नवंबर 2022 में एग्जाम होना है। और आपको बता दूं, ये 10 तारीख मतलब कि आपका 10 अगस्त 2022 से लेकर के 30 अगस्त 2022 तक आप अपने फॉर्म को फिल कर दें। और जिन लोगों को यहां पर फॉर्म फिल करने के बाद एक सबसे ज्यादा लापरवाही करते हैं कि अपना पेमेंट, फीस पेमेंट नहीं करते हैं, उनको बता दूं 31 तारीख तक आपको फीस पेमेंट करना होगा। यदि आप कोई ऑफलाइन चालान प्रोवाइड करते हैं तो वो 30 तारीख तक आपको चालान के थ्रू जो है अपनी फीस सबमिट करनी होगी। तो आप लोग इस एग्जाम की तैयारी जो लोग कर रहे हैं या जो लोग करना चाह रहे हैं तो बहुत ही अच्छा मौका है, क्योंकि बहुत ही बढ़िया वैकेंसी आई हुई है। मैं पूरी कंप्लीट जानकारी जो है इस नोटिस के बारे में आपको देता हूं। इस एग्जामिनेशन के माध्यम से आप पता है सब इंस्पेक्टर जो है यहां पर सीएपीएफ जो है आपको प्रोवाइड किया जाता है। सीएपीएफ मतलब सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स में, जो कि सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, एसएसबी और आईटीबीपी जो आपकी आर्म पुलिस फोर्स होती है उनमें आप सब इंस्पेक्टर के पद में चयनित होते हैं। और चयन होने के बाद आपको 35,400 से लेकर के जो वेतनमान है 1,12,400 रुपए तक प्रोवाइड किया जाता है। वहीं पर सब इंस्पेक्टर जो दिल्ली पुलिस का होता है, मेल और फीमेल दोनों के लिए जो है 35,400 से लेकर के 1,12,400 रुपए तक का वेतनमान जो है सुनिश्चित किया जाता है। तो आप लोग यहां पर ध्यान दें, जो वैकेंसी आई हुई है ये बहुत ही बढ़िया ज्यादा संख्या में है। दिल्ली पुलिस में मेल के लिए टोटल वैकेंसी जो है 228 है, फीमेल के लिए 112 वैकेंसी है दिल्ली पुलिस के लिए। जो दिल्ली पुलिस यहां पर आपका सब इंस्पेक्टर का एग्जाम इसी के एग्जाम के माध्यम से रैंक के आधार पर होता है। तो यहां पर मेल के लिए 228 सीटें हैं और फीमेल के लिए 112 सीटें हैं। आपको पता है यहां पर इसी में जो 228 सीटें मेल के लिए है, इसमें एक्स सर्विसमैन का अलग जो है कोटा रखा गया है। डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए 12 सीटें रखी गई हैं, ठीक है। अनरिजर्व सीटें जो है 79, ओबीसी की सीटें 42 और 24 सीटें एससी और 12 सीटें एसटी और ईडब्ल्यूएस के लिए भी यहां पर रिजर्वेशन जो है प्रोवाइड किया गया है। साथ ही साथ जो सब इंस्पेक्टर जो होते हैं आपके सीएपीएफ में, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स, जो कि आपका बीएसएफ, बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी और एसएसबी, इन सभी के लिए जो सीटें हैं वो टोटल जो है 3960 सीटें हैं। तो ये सीटें जो है मतलब उनतालीस सौ साठ, तीन हजार नौ सौ साठ सीटें और यहां पर आपको 228 सीटें और साथ ही साथ 112 सीटें फीमेल के लिए प्रोवाइड की गई हैं। तो इतनी बढ़िया सीटें जो हैं एक आपके लिए जो है एक सुनहरा मौका लेकर के आई हुई हैं। तो अभी तक आप लोग यदि प्रिपेयर नहीं हो रहे थे इस एग्जाम के लिए और एक बार मन में हलचल थी कि देना है देना है, इस बार आएगा तो देंगे, तो इस बार आ चुका है फॉर्म, आप फॉर्म फिल करें और तैयारी को जारी करें। Unacademy में टॉप बैच भी इसके लिए आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, तो आप उनको भी एनरोल कर सकते हैं। यदि मैं बात करूं कि यहां पर रिजर्वेशन जो है वो भी प्रोवाइड किया गया है। रिजर्वेशन में एससी और एसटी कैंडिडेट और जो अदर बैकवर्ड क्लास है, इसके अलावा ईडब्ल्यूएस जो है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन और एक्स सर्विसमैन को भी रिजर्वेशन जो मैंने बताया इस तरीके से बांटी गई सीटें हैं। साथ ही साथ यदि आपको मैं बात करूं कि इस एज लिमिट की बात करूं कि कौन-कौन से यहां पर छात्र जो है किस एज ग्रुप के इस एग्जाम को दे सकते हैं, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट सूचना यहां पर इस बात को विशेष ध्यान दीजिएगा कि जो जन-, अ, सामान्यतः जो बच्चे हैं वो 20 से 25 की एज में जो भी एज ग्रुप के बच्चे हैं वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। दूसरी बात, इस एज ग्रुप के फॉर्म फिल करते समय एक बात का ध्यान दें, जिनकी डेट ऑफ बर्थ जीरो दो एक उन्नीस सौ संतानवे से लेकर के एक एक दो हजार दो के बीच आती है वह सभी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। लेकिन इन सब के अलावा एक इंपॉर्टेंट सूचना यहां पर ध्यान दीजिएगा, एक इंपॉर्टेंट सूचना जो है यहां पर, एक इंपॉर्टेंट सूचना जो यहां पर है आप सभी के लिए, ठीक है, कि एससी एसटी और ओबीसी कैंडिडेट के लिए, एससी एसटी और ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहां पर स्पेशली जो है एज की छूट दी गई है। यदि आप एससी कैंडिडेट हैं तो आपको 5 साल की जो है एज की छूट प्रदान की जाती है, ठीक है, और यदि आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको 3 साल की जो है एज में छूट रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाता है। साथ ही साथ यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं तब भी आपको 3 साल की एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड की जाती है। मतलब आप 20 साल, 20 से 25 कैटेगरी के बाद भी आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा, एससी एसटी के लिए 5 साल और ओबीसी के लिए 3 साल का। और जो आपका विडो वुमेन है जिनकी एज जो अप टू 35 है वो इस फॉर्म को फिल कर सकती है। वो एससी एसटी की विडो वुमेन है जो, ठीक है, जिन्होंने रीमैरिज नहीं किया वो 40 साल तक इस फॉर्म को फिल कर सकती है। वहीं पर ओबीसी के लिए यहां पर कुछ कैंडिडेटों के लिए कुछ अलग छूटें जो हैं दी गई हैं, डिपार्टमेंट के लिए अलग छूटें दी गई हैं, तो ये एज रिलैक्सेशन भी आपको इस फॉर्म में प्रोवाइड किया गया है। साथ ही साथ छोटे भाइयों एक बात याद रखिएगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए कि कौन सी आप एजुकेशन धारण करने वाले छात्र जो है इस CPO के या आपसे बात करूं या सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस या सब इंस्पेक्टर सीएपीएफ के एग्जाम का फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो किसी भी आप बैचलर डिग्री धारण, धारण करने वाले कोई भी व्यक्ति जो है, education qualification for all post is bachelor degree for a recognise university और इक्विवेलेंट, किसी भी आप देश के विश्वविद्यालय या किसी भी आप शिक्षण संस्थान जहां पर इक्विवेलेंट डिग्री जो है बीए बीएससी से लेकर के बीटेक और किसी भी मतलब डिग्री को धारण करने वाले छात्र जो है इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। साथ ही साथ दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि एप्लीकेशन जो फीस है इस फॉर्म को फिल करते समय छोटे भाइयों 100 रुपए की फीस लगनी है। वहीं पर एससी ST और साथ ही साथ एक्स सर्विसमैन और वह महिलाओं के लिए इस फीस में छूट जो है सुनिश्चित की गई है। तो सौ रुपए की फीस है, आप जल्दी फिल कर दें। और जो एग्जाम का सेंटर है तो आप यदि उत्तर प्रदेश या बिहार राज्य से बिलोंग करते हैं तो आप अपने रीजनल जो आपके पास के जो शहर हैं या जिला मुख्यालय हैं उनको देख लें। जैसे आगरा में इसका सेंटर होगा, बरेली गोरखपुर होगा, उत्तर प्रदेश में लखनऊ कानपुर होगा, मेरठ होगा, प्रयागराज होगा, बनारस होगा, भागलपुर बिहार में होगा, मुजफ्फरपुर पटना और पूर्णिया जैसे जिलों में भी एग्जाम का सेंटर होगा। तो आप अपने घर के पास के शहर में अपने एग्जाम सेंटर का कोड सही फिल करके वहां पर ही एग्जाम दे सकते हैं। यह एग्जाम जो है अभी जो तारीख संभावित की गई है तो नवंबर माह में आपका एग्जाम होने वाला है, तो आप लोग ध्यान रखें। वहीं पर आप पता है यदि ईस्टर्न रीजन के रहने वाले नागरिक हैं तो आपके लिए भी यहां पर रांची का, आप झारखंड के हैं तो रांची में आप एग्जाम दे सकते हैं। वेस्ट बंगाल के लिए भी आपको कोलकाता में सेंटर दिया जाएगा। वहीं कर्नाटक के रहने वाले हैं तो बेंगलोर और आपका आपके जो है बेलगांव, हुबली, इन जगह जो है दिल्ली में रहने वाले, दिल्ली में भी आपका दिल्ली एनसीआर में सेंटर है। राजस्थान के रहने वाले तो राजस्थान का सेंटर है। उत्तराखंड में भी हल्द्वानी और रुड़की में भी आप एग्जाम दे सकते हैं। साउदर्न रीजन में आंध्रा और गुंटूर, देखिए कुर्नूल और जो है राजमुंद्री, त्रिपुरतई, इन सभी जगह पर एग्जाम दे सकते हैं। तेलंगाना के लिए भी अलग अलग क्षेत्र जो है हैदराबाद से लेकर के अन्य क्षेत्रों में एग्जाम दे सकते हैं। मतलब कि आपके जो रीजनल एरिया हैं वो सारे के सारे जो है फॉर्म में मेंशन है। तो आप जब फॉर्म फिल करेंगे तो इस बात का विशेष ध्यान देंगे कि जिस आप क्षेत्र से बिलोंग करते हैं उसी एग्जाम सेंटर के कोड को वहां पर फिल करें, ठीक है। साथ ही साथ जो आपके एग्जाम में जो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन होगी वो क्या होगी, तो आप देखना यहाँ जो पेपर पहला होगा, फर्स्ट पेपर होगा, उसमें आपको जनरल इंटेलिजेंस जो रीजनिंग वगैरह होती है 50 क्वेश्चन आएंगे, 50 नंबर का आपका पेपर होगा। वहीं पर जनरल नॉलेज या जनरल अवेयरनेस के जो जीएस, जो आपका जीके जीएस है उसके 50 क्वेश्चन आएंगे। क्वांट एप्टीट्यूड के भी आपके 50 क्वेश्चन आएंगे, 50 मार्क्स के होंगे। वह इंग्लिश कंप्रीहेंशन के भी पेपर फर्स्ट में क्वेश्चन आएंगे जो कि 50 नंबर के होंगे और 50 मार्क्स जो है आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। वहीं जो पेपर टू होता है ये टोटल इंग्लिश में फोकस होता है और आपको बता दूं इंग्लिश लैंग्वेज और कंप्रीहेंसिव के अच्छा खासा सिलेबस होता है जिसमें 200 नंबर के 200 क्वेश्चन होते हैं और 200 मार्क्स जो है प्रोवाइड किए जाते हैं। दो, दो घंटे का पहला पेपर होगा और दो घंटे का भी दूसरा पेपर होगा। तो आप इस मतलब एग्जाम के माध्यम से एक अच्छे मार्क्स लेकर के आते हैं, मेरिट के आधार पर फिर आपको जो लोग टॉप मेरिट में होते हैं उनको बुलाया जाता है। दूसरी बात यहां पर जब आप ये कंप्लीट सिलेबस है, मैं अगली वीडियो में आपको पूरा CPO और ये जो आपके सीएपीएफ और आपका दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर के एग्जाम की जो सिलेबस है वो भी डिफाइन कर दूंगा। दूसरी बात कि आपको यहां पर जब आप एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपको फिजिकल टेस्ट देना होता है। फिजिकल टेस्ट के लिए भी ये सारे पॉइंट बताए गए। मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में, आईसाइट के बारे में भी यहां पर मेंशन किया गया है, ठीक है। आपको थोड़ा सा रेसिंग वगैरह, जंपिंग वगैरह, हाई जंप और लॉन्ग जंप की भी अच्छी मतलब कि प्रैक्टिस होनी चाहिए और एडमिशन ऑफ एग्जामिनेशन, ये सारी बातें आप सबको पता है। और मैं एक इस वीडियो के बाद ही, अभी तो मैं सिर्फ एक इंफॉर्मेशन देने के लिए आपको आया हुआ था कि फॉर्म आ चुका है, 10 तारीख से, मतलब अगस्त के महीने से यह जो है 30 अगस्त तक फॉर्म की तारीख है, तो आप इस फॉर्म को फिल कर दें जो इस एज ग्रुप में बिलोंग करते हैं 20 से 25 साल के बीच में, और जो एज रिलैक्सेशन का फायदा उठा रहे हैं ओबीसी के लिए जैसे 3 साल और एससी एसटी के लिए 5 साल, और आप महिलाओं के लिए जो एज रिलैक्सेशन है उसके तहत आप फॉर्म को फिल कर दें अच्छी तरीके से अपनी डेट ऑफ बर्थ को चेक करने के साथ ही, और फिर उसके बाद आप अपनी तैयारी को जारी रखें। यदि किसी को भी एग्जाम के फॉर्म को फिल करने में किसी प्रकार की समस्या हो रही है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप पता कमेंट जरूर मेंशन कर दें कि मुझे एग्जाम का जो फॉर्म फिल करना है खुद से वो फॉर्म फिल नहीं कर पा रहा हूं, तो मैं एक सैंपल एग्जाम का जो पैटर्न है, फॉर्म किस तरीके से फिल करने हैं, किस कॉलम में क्या मेंशन करना है, आधार नंबर, ठीक है, verified Aadhaar number, type of ID, ID number, ये सारी चीजें जो है मैं आपको बता दूंगा कि क्या क्या चीजें यहां पर फिल कर दें। वो आप सैंपल पेपर में नोटिफिकेशन से भी ये सारी चीजें जो है देख सकते हैं। तो आप लोग अब हमारे साथ अपनी तैयारी को आसान बनाएं। मैं आपको बताऊं कि Unacademy एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर बेस्ट क्वालिटी इंश्योर की जाती है। आप सभी लोग जानते हैं टॉप एजुकेटर आपको बेस्ट कंटेंट इंश्योर करते हैं, और हमारे प्लेटफॉर्म में आपको पता है मैथ के लिए top educator Abhinay Sharma sir, Pawan Rao sir, English के लिए रानी मैम, परनीत कौर मैम और अमन सर, वहीं जीएस के लिए मैं आपको जीएस पढ़ाता हूं, तो जीएस की पूरी कंप्लीट तैयारी जो है आप मेरे साथ कर सकते हैं। मेरे अलावा आप पता है वरुण अवस्थी सर के साथ भी कर सकते हैं और अंकित अवस्थी सर भी आपको पढ़ा रहे होते हैं। इसके अलावा रीजनिंग के लिए आपको पता है हमारे टॉप एजुकेटर जो हैं आपके चतुर्वेदी सर हैं और साथ ही साथ आपके सुमित गोयल सर हैं, वो अदर एजुकेटर हैं, उनके साथ भी आप कर सकते हैं। तो हमारे प्लेटफॉर्म में आपके लिए CPO को ध्यान में रखकर के स्पेशली बैच लाए जाएंगे, तो आप उन बैचों को इनरोल करके अपनी तैयारी को आसान करें और हमारे साथ जुड़ें। और यह वीडियो आपको इंफॉर्मेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बनाई हुई है ताकि आप इसको देख पाएं और एग्जाम की जो डेट है आप अपने समय पर इस एग्जाम को फिल कर दें और फीस भी समय पर आप भर दें। तीसरी बात एक इंपॉर्टेंट जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप जो इस चैनल में जो लोग नए जुड़े हुए हैं और आज पहली बार इस वीडियो को सुन रहे हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और आपको इसी प्रकार से आपके एग्जाम से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी जो है समय समय पर मैं इस चैनल में आपको बताता रहूंगा। और आने वाले जो भी आपके एलिजिबिलिटी के आधार पर जो भी आपके एग्जाम होंगे उनकी इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड की जाती रहेगी। तो जुड़े हमारे साथ और अपनी तैयारी को बनाएं बेहद आसान। तो मिलते हैं इसी उत्साह और उमंग के साथ अपने बेहतरीन बैच और क्लास में। और याद रखें यह एग्जाम आपके लिए बहुत ही खास है और आप सभी लोग जी तोड़ मेहनत करें, हम सभी भी आपके लिए पूरी तरीके से मेहनत करेंगे। Thank you so much.
Unacademy. Let's crack it.